हाय एवरीवन, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। और मैं sarla intuitive tarot reader में फिर से एक रीडिंग लेकर आ गई हूँ और इस रीडिंग का थीम है Archangel Michael का बहुत ज़रूरी संदेश। ओके, आ, ये जो Archangel Michael आ, आ, जो मैसेज यहाँ पर देना चाहते हैं, मतलब यहाँ पर वो बताना चाहते हैं कि कौन सी अपॉर्चुनिटीज़, ओके, कौन सी ब्लेसिंग्स आ रही हैं आपकी तरफ और उसके लिए क्या गाइडलाइंस वो दे रहे हैं। ठीक है, गाइडलाइंस भी आ रही है, अपॉर्चुनिटीज भी आ रही है, ब्लेसिंग्स भी आ रही है। ठीक है, किसी के लिए फ्यूचर के लिए हो सकता है और किसी के लिए अभी की स्थिति के लिए यहाँ पर ये हो सकता है। ओके, तो और ये collective reading है, टाइमलेस रीडिंग है, आप इसे कभी भी देख सकते हो। ओके, और मुझे ऐसा यहाँ पर फील हो रहा है कि किसी को Archangel Michael की बहुत गाइडलाइंस की ज़रूरत थी। आ, किसी की यहाँ पर हीलिंग चल रही है। ओके, कोई दिल से पुकार रहा है Archangel Michael को, कोई दिल से प्रेयर कर रहा है उनसे। ओके, तो ये आ, उनके लिए भी खास तौर से ये मैसेज हो सकता है। ठीक है, और thank you, thank you so much video को लाइक करने के लिए, comments करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए। आपकी आंखें, ओके, आपकी किसी की आंखें यहाँ पर बहुत प्यारी हैं। जैसे आंखों में आ, मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि किसी की आंखों में फिर से एक उम्मीद, एक रोशनी, जैसे कहते हैं ना आशा की किरण, ये सब आ, मैं महसूस कर रही हूँ कि आप, आप सभी की आंखों में आ, फिर से जैसे कहते हैं ना कि एक खुशी, एक खुशी को मैं महसूस कर रही हूँ यहाँ पर कि आपको सब कुछ जैसे कहते हैं ना कि एक हर तरफ खुशियाँ खुशियाँ नज़र आएंगी, सब दूर हरियाली हरियाली यहाँ पर नज़र आएगी। और यहाँ पर जैसे आपको ऐसा लगेगा, ऐसा फील होएगा कि फाइनली हाँ ये मतलब अब जैसे कहते हैं ना कि हमारी आंखें, ठीक है, हमारी आंखें जब आ, बहुत दिनों बाद हमें किसी बात का एहसास होता है, हमें आ, जैसे कहते हैं ना कि हमें फील होने लगता है, हमें महसूस होने लगता है, तो सबसे पहले वो हमारी आंखें बयां करती हैं। जैसे कहते हैं ना कि इसकी आंखों से पढ़ सकते हैं कि इसकी लाइफ में क्या चल रहा है। तो किसी किसी की आंखें बता रही है यहाँ पर कि आपकी आपके आपके भविष्य को, ठीक है, और आपकी स्थिति को। तो यहाँ पर आपकी आंखें बहुत कुछ बोल रही हैं, बता रही हैं और बहुत पॉजिटिव उसमें है यहाँ पर, ठीक है। और आ, ये मैसेज था किसी के लिए, ठीक है। और जिसे भी पर्सनल रीडिंग चाहिए, मैंने अपना WhatsApp number description box में मेंशन कर रखा है, तो वहां से आप देख सकते हो, ठीक है। तो Archangel Michael की क्या मतलब क्या अपॉर्चुनिटीज आपकी तरफ भेज रहे हैं, क्या ब्लेसिंग्स भेज रहे हैं, ओके, और उसके लिए क्या गाइडलाइंस आपके लिए निकल कर आ रही है, ठीक है। जो भी निकलेगा मैं देखने की कोशिश करूंगी। Collective reading है तो बिल्कुल आप अपनी अपनी सिचुएशन से देख लेना कि कहाँ पर चीज़ें आ रही हैं, कहाँ पर बैठ रही हैं, ठीक है। ज़बरदस्ती अपने आप से कनेक्ट करने की कोशिश नहीं करना, ठीक है। और सब धर्म के लिए यहाँ पर है, क्योंकि ये ऊर्जा है, Archangel Michael की ऊर्जा है, ठीक है। ये फरिश्ते होते हैं, जो फरिश्ते, अम, फरिश्ते ऐसे होते हैं, हमारी ऊर्जा जैसे होते हैं ये, ठीक है। अ, बहुत ही अलग ही ऊर्जा होती है इनकी। तो यहाँ पर मैं रीडिंग स्टार्ट करती हूँ। किसी के लिए यहाँ पर ये मैसेज आ रहा है कि आपको जैसे कहते हैं ना कि हंसने के लिए बोला जा रहा है कि जितना ज़्यादा आप हंसोगे, जितना ज़्यादा आप खिलखिलाओगे, अपना बचपना आप जियोगे, उतना ही जैसे आप अपने दर्द को, ठीक है, अपने दर्द को कम करोगे, अपने आप को हील करोगे। जैसे किसी की हीलिंग यहाँ पर Archangel Michael बताना चाहते हैं, आपकी हीलिंग यहाँ पर हंसने के थ्रू हो रही है। जैसे जितना आप हंस रहे हो, खिलखिलाकर मुस्कुरा रहे हो, इंजॉय कर रहे हो, आप अपने आप को उतना ही हील कर रहे हो। एक बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज है यहाँ पर किसी के लिए, ठीक है। तो अगर कोई भी मौका मिल रहा है आपको हंसने का या बात करने का या इंजॉय करने का, तो गाइडलाइंस यहाँ पर आपके लिए यहाँ पर है कि उसे मिस नहीं करना है, ठीक है। उसे जैसे कहते हैं ना कि ये Archangel Michael आपको बताना चाहते हैं कि क्योंकि वो आपकी हीलिंग का टाइम है, अगर आपको कहीं से कुछ भी ऐसा मिल रहा है, मौका मिल रहा है, ठीक है, तो उसके साथ अपने आप को मर्ज करो, ठीक है। अ, अपने आप को रोको मत कि नहीं, अ, ये मेरे लिए नहीं है, ये ब्लेसिंग्स मेरे लिए नहीं है, ये खुशी मेरे लिए नहीं है। Archangel Michael यहाँ पर बताना चाहते हैं कि बच्चे अपनी, अ, जो बाउंड्री आपने सेट कर रखी उसे तोड़ दो, बाहर निकलो, इंजॉय करो, अपने आप को हील करो, ठीक है, और आती हुई ब्लेसिंग्स अपॉर्चुनिटीज को यहाँ पर रिसीव करो, ठीक है। किसी के लिए यहाँ पर यह मैसेज था, ओके। किसी को हंसना बहुत पसंद है, जैसे कहते हैं ना कि अपनी वो जिंदगी हंसने में ही देखता है, मतलब, अ, जैसे कहते हैं ना कि एक बच्चा होता है, हंसा भी कब जाता है कि जब उसके ऊपर कोई बर्डन नहीं होता, स्ट्रेस नहीं होता है, अ, सारी चिंताओं से वो मुक्त होता है। तो जैसे कहते हैं ना कि, अम, Archangel Michael यहाँ पर आपको बताना चाहते हैं कि आपको बस उसी ऊर्जा में आपको रहने के लिए बोला जा रहा है कि जितना ज़्यादा आप अपने, अ, चाइल्डहुड, मतलब यहाँ पर मुझे, मुझे किसी का बचपन, ठीक है, किसी का बचपन हील हो रहा है यहाँ पर, जैसे बचपन के कुछ घाव हैं आपके सबकॉन्शियस माइंड में, तो Archangel Michael उसे हील करना चाहते हैं, ओके। आपका बचपन वो आपको फिर से लौटाना चाहते हैं, वो आनंद के साथ, वो जैसे कहते हैं ना कि खुलकर एक बच्चा अपनी जिंदगी को, अ, आगे की तरफ लेकर जाता है, प्लानिंग करता है, ओके, अपने सपने सजाता है, नए नए, अ, ड्रीम्स देखता है, ठीक है, नई नई जैसे कहते हैं ना कि, अ, अपने आप को नई ऊर्जाओं के साथ भरता है, हर पल हर कदम, ठीक है। तो Archangel Michael आपको उसी रूप में, उसी जगह, उस, उस रूप में आपको देखना चाहते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर ये मैसेज था आपके लिए Archangel Michael की तरफ से। Thank you Archangel Michael, thank you, thank you so much. Okay, किसी को Archangel Michael की जैसे स्टेचू होती है ना एंजल्स की, वैसे तो वो ऊर्जा है, ठीक है, लेकिन कभी-कभी समझ नहीं पाते हैं हम कि ये ऊर्जा किस टाइप की है, ठीक है। जैसे मुझे बहुत Archangel Michael अलग ही, अलग ही फॉर्म में मुझे यहाँ पर नज़र आते हैं, अलग ही ऊर्जा में मुझे यहाँ पर मैं उनके साथ कनेक्ट होती हूँ। तो सबके साथ उस रूप में कनेक्ट नहीं होते। ज़रूरी नहीं है कि जो मेरे साथ जो, जो मेरे साथ जिस रूप से कनेक्ट हो रहे हैं वो आप ही के साथ हो। यहाँ पर Archangel Michael की स्टेचू, ठीक है, जैसे स्टेचू होती है ना उनकी, उस वो आपको जगह जगह दिखाई देगी या आपको ड्रीम्स में भी दिखाई देगी, ठीक है। तो Archangel Michael यहाँ पर आपको ये संदेश देना चाहते हैं कि डरने वाली बात नहीं है। आप जब जब जहाँ जहाँ जो जा रहे हो, एटलीस्ट जो भी आप काम स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है, उसमें Archangel Michael आपको मंजूरी दे रहे हैं और उस काम में आपके साथ में चल रहे हैं, ठीक है। तो ये एक आ, सब अपनी अपनी सिचुएशन से ले लेना। Archangel Michael आपको क्या बताना चाहते हैं, कौन सी ब्लेसिंग्स, गाइडलाइंस, अपॉर्चुनिटीज आपकी तरफ यहाँ पर दे रहे हैं। Thank you Archangel Michael, thank you, thank you, thank you so much. Okay, किसी का यहाँ पर मैसेज आ रहा है कि आप हरे कृष्णा, आ, कृष्णा कृष्णा हरे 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 कृष्णा, इसका आप मन में इसका जैसे कहते हैं ना कि इसकी, इसकी ऊर्जा को आप महसूस करो, ठीक है। या Archangel Michael का आ, मैसेज है। Archangel Michael भी एक देवदूत ही हैं, ठीक है। आ, सबके देवताओं के अपने अपने दूत होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये किसी के लिए मैसेज है जो कृष्णा के बहुत बड़े भक्त हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैसेज आ रहा है किसी के लिए। Thank you angels, thank you, thank you so much. कोई पानी के किनारे रहता है, ठीक है, पानी के जैसे समुद्र, सी, इन उनके इर्द गिर्द ही शायद आपका काम है, वर्क है, और आप बहुत आपने Archangel Michael को महसूस करा है, लेकिन आप डाउट करते हो, ठीक है, कि ये ऊर्जा किस टाइप की है, लेकिन डाउट नहीं करना। Archangel Michael आपको बताना चाहते हैं कि जब जब भी आप अकेले हो, कुछ भी आपको ऐसा फील, मतलब आ, ऐसा लगता है कि नहीं ये आर के Archangel Michael की ऊर्जा है, तो वाकई वो है, ठीक है, वाकई आपको Archangel Michael आपसे कनेक्ट होते हैं। ये उस पर्सन के लिए जो सी, समुद्र के किनारे रहते हैं, पानी के इर्द गिर्द रहते हैं। जैसे मैं बहुत बड़ा समुद्र यहाँ पर देख रही हूँ, ठीक है, और आप वोटिंग, नाव, इन सब चीज़ों को मैं देख रही हूँ यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर आप अकेला अकेले ज़्यादा रहते हो और आप उस चीज़ में आपको शायद भय भी होता है, डर भी लगता है। तो Archangel Michael आपको बताना चाहते हैं कि आप डरो मत, वो आपके साथ में है यहाँ पर, ठीक है। Thank you Archangel Michael, thank you so much. Okay, celebration.
Archangel Michael सबसे बड़ी ब्लेसिंग्स क्या दे रहे हैं आपको? वो आपकी तरफ यहाँ पर ब्लेसिंग्स भेज रहे हैं, ठीक है, ब्लेसिंग्स भेज रहे हैं। और ये ब्लेसिंग्स जो मैंने आपको बताया यहाँ पर मैसेज फर्स्ट में ही आया था आपकी तरफ कि आपका कुछ डेफिनेटली Archangel Michael आपकी कुछ हीलिंग कर रहे हैं। आपके चाइल्डहुड मतलब यहाँ पर आपका बचपन, बचपन के कुछ ऐसे घाव थे आपके सबकॉन्शियस माइंड में जो आप लेकर बैठे हुए थे, उसकी हीलिंग, ओके, उसकी हीलिंग हो रही है, ताकि आप अपनी, जैसे कहते हैं ना कि आप अपने बचपन को, है ना, बचपन को शायद आप भूल चुके थे। जैसे बचपना बचपना कैसा होता है, जैसे कहते हैं ना कि कभी भी अपना बचपना नहीं भूलना चाहिए। हमारे अंदर एक बच्चा है, ठीक है, तो उस बच्चे को कभी भी रोकना नहीं चाहिए, क्योंकि वहीं से हमें, वहीं से हमारी, जैसे कहते हैं ना कि खुशी का एहसास होता है, ठीक है। बच्चा क्या होता है, बच्चे को जैसे कहते हैं ना कि किसी की शर्म नहीं होती, किसी की लिहाज नहीं होती, उसको जो मन में आता है करता है, बोलता है, खाता पीता है, ठीक है। तो आपको जैसे Archangel Michael है ना, मतलब इस, इस उसमें आपको देखना चाहते हैं ताकि आपकी अंदर की चीजें बाहर निकल जाए जो आपको ब्लॉक कर रही हैं यहाँ पर, ओके। और आप, आप हील, जब आपकी हीलिंग होगी तब आप इस ऊर्जा में जाओगे यहाँ पर, ओके। Archangel Michael आपकी, और जब यहाँ पर आपका एक, एक ऐसी रिसीव मोड में आप आओगे कि जहाँ पर आप बहुत बहुत जैसे कहते हैं ना कि अपने आप को ओपन करोगे आप यहाँ पर, ठीक है। Archangel Michael आपकी, आपको जैसे मतलब यहाँ पर सबके बीच में, जैसे सबके बीच में लाना चाहते हैं और को, और वो आपको है ना मतलब बहुत आ, हर किसी के साथ आपको खुश देखना चाहते हैं, ओके। आपकी लाइफ में वो खुशी देना चाहते हैं जिसे, जिसके आप हकदार हो, जिसे आप डिजर्व यहाँ पर करते हो, खास तौर से आपके रिश्तों में, ओके। यहाँ पर रिश्तों में जैसे मुझे ऐसा, ऐसा भी लग रहा है कि अभी तक आप जो भी आप अचीव करना चाहते थे, ठीक है, वो आप अचीव नहीं कर पाए हो, तो Archangel Michael वो भी, वो भी जैसे कहते हैं ना कि उसमें भी सक्सेस, उसमें भी सफलता आपको देने वाले हैं। कोई बहुत बड़ी सक्सेस, बहुत बड़ी सफलता को आप, आप ले रहे हो, अचीव कर रहे हो और उसका सेलिब्रेशन करते हो मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हो। बहुत सेलिब्रेशन आपकी तरफ यहाँ पर आ रहा है, एंजॉय, पार्टी, गेट टुगेदर, ठीक है। जैसे आप, आप उस चीज को अब जैसे आगे की तरफ बढ़ रहे हो, ओके। हीलिंग है ना, हीलिंग यहाँ पर आपका बचपन फिर से आपके अंदर यहाँ पर जाग रहा है, जो Archangel Michael आपके साथ यहाँ पर करना चाहते थे, ओके। तो यहाँ पर गाइडलाइंस भी यही निकल रही है, अपॉर्चुनिटीज मतलब अचीव कर रहे हो आप यहाँ पर। बहुत बड़ा सेलिब्रेशन आ रहा है आपकी लाइफ में जिसे आप रिसीव कर रहे हो और इसे इंजॉय भी कर रहे हो। Archangel Michael आपको बताना चाहते हैं, Archangel Michael आपको ये भी बताना चाहते हैं कि आ, कोई बहुत बड़ी मतलब यहाँ पर विक्ट्री, ठीक है, मुझे एक कप्स नज़र आ रहा है कि बहुत बड़ी विक्ट्री, बहुत बड़ी सक्सेस आपको मिलने वाली है। मुझे ऐसा लग रहा है ना उसको आप काफ़ी आपको अप्रिसिएशन भी मिलेगा उसका, ठीक है। थ्री नंबर Archangel Michael आपको थ्री थ्री नंबर से काफ़ी आपको आ, अपना होने का होने का एहसास आपको दिलाएंगे यहाँ पर, ठीक है। आप किसी कंपटीशन की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो उसमें भी आपको सक्सेस, सफलता मिल रही है, उसका भी आप सेलिब्रेशन करते हो मुझे यहाँ पर नज़र आ रहे हो। ओके, the hangman, okay, ये रिवर्स में आया है हैंगमैन। यहाँ पर Archangel Michael, सच बताऊँ ना, Archangel Michael ने आपकी आपकी लाइफ में जितनी भी दुविधा थी, जितना भी कंफ्यूजन था, ठीक है, वो सब यहाँ पर मतलब आपकी लाइफ से निकाल दिया है, ठीक है, आपको बैलेंस यहाँ पर कर दिया है। गाइडलाइंस आपके लिए यहाँ पर यही निकल के आ रही है कि आप है ना, जैसे कहते हैं ना कि आप अपने ज्ञान, ठीक है, आप अपनी अपने आपके अंदर बहुत क्रिएटिविटी है, बहुत ज्ञान है, बहुत नॉलेज है, साथ में आप बहुत ब्लेस्ड भी हो। Archangel Michael आपको ये बताना चाहते हैं। लेकिन हो क्या रहा था अभी तक, शायद आप अपने आप को बैलेंस नहीं बिठा पा रहे थे, ठीक है, तो आप बैलेंस की ऊर्जा में आ रहे हो। आप यहाँ पर आपका हर चीज़ का, सच बताऊँ ना, हर चीज़ का नज़रिया आपका बदल रहा है, देखने का, खाने पीने का, रहने का, हर चीज़ में जैसे बहुत बड़ा मेजर बदलाव आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। और उसे जैसे कहते हैं ना कि जो भी चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है, उसे आपको रिसीव यहाँ पर करने की ज़रूरत है, ठीक है। आप मतलब आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि पहले पहले चीज़ों में आप बराबर फोकस नहीं कर पाते थे, ध्यान नहीं दे पाते थे, या बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग, सोच विचार, इन सब चीज़ों में डूबे रहते थे, जिसकी वजह से आप जो सक्सेस, ठीक है, जो सक्सेस और सफलता आपको मिलनी थी वो जैसे कहते हैं ना कि वो छूट जाती थी आपके हाथ से, वो निकल जाती थी। लेकिन यहाँ पर अब ऐसा नहीं है, अब आप पूरी तरीके से यहाँ पर बैलेंस हो, ठीक है, आपका दिल और दिमाग बैलेंस हो, और इसकी वजह से आप अपनी नॉलेज को, ठीक है, अपनी जैसे कहते हैं ना कि आपके अंदर बहुत बुद्धि, जैसे आपकी बुद्धि यहाँ पर आपका माइंड, वो माइंड बराबर काम कर रहा है आपका, यहाँ पर आपके माइंड से बहुत क्रिएटिव आइडिया आ रहे हैं, ठीक है। और जैसे कहते हैं ना कि हमारा दिमाग, हम ना, हमारी बुद्धि जब ये एक आ, सही दिशा में हमें लेकर जाती है, जब ये इसके अंदर बहुत पॉजिटिव थॉट्स आने लगते हैं, तो हमें वो एक सेलिब्रेशन की तरफ लेकर जाते हैं। तो Archangel Michael यहाँ पर जैसे कहते हैं ना कि आप अभी तक उल्टे लटके हुए थे, तो वो आपको सीधा कर रहे हैं ताकि आप एक्चुअल में जो सिचुएशन है, ठीक है, जो सच्चाई है, जो हकीकत है, ठीक है, आप उसे देख पाओ। यहाँ पर आप शायद अपनी हकीकत, अपनी सच्चाई नहीं देख पाते थे। आप, आपके अंदर बहुत जैसे बुद्धि, बुद्धि जैसे कहते हैं ना कि आप लिखवा कर लाए हो, बुद्धि और डेस्टिनी और माइंड, ये तीन वर्ड, तीन नंबर यहाँ पर आ रहा है, ये तीन वर्ड डेस्टिनी, बुद्धि और माइंड, बुद्धि माइंड एक ही है यहाँ पर, ठीक है। तो ये, ये सब चीजें जैसे आपके, आपके अंदर है, ठीक है, लेकिन जैसे आप उसको भूल रहे थे, लेकिन बस जैसे कहते हैं ना कि आपको आईना, आपका आईना, आपकी हकीकत, आपकी सच्चाई यहाँ पर आपको दिखाने की जरूरत थी, ठीक है, ताकि आप मतलब आप, आप जैसे अगर देखो किसी भी चीज को देखने का हमारा वे होता है, किसी चीज को हम किस वे में देख रहे हैं, किस नजरिए से यहाँ पर देख रहे हैं, बल्कि खुद अपने आप को भी, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपने अपने आप को खुद को देखने का तरीका, नजरिया अपने आप को बदल दिया है, ठीक है। आप, आपके अंदर जो ज्ञान है, सच बताओ ना, वो अब सही दिशा की तरफ जा रहा है, आपकी नॉलेज सही दिशा की तरफ यहाँ पर जा रही है और आप अपनी बुद्धि का सही इस्तेमाल कर रहे हो, यहाँ पर बैलेंस हो इसलिए, ठीक है। आप फोर नंबर मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा एक balance, four number, four number one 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 one, मतलब यहाँ पर इलेवन इलेवन, इलेवन इलेवन की ऊर्जा को भी यहाँ पर देख रही हूँ इस कार्ड से मैं आपको, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा जैसे कहते हैं ना कि जब भी आपको इलेवन इलेवन नंबर शो होगा तो ये आपको एक मौका दिया जाएगा Archangel Michael की तरफ से कि आपकी जो भी विश है, जो भी तमन्ना है, वो फटाक से आप मांगो, ठीक है। ये एक बहुत बड़ा मौका, मतलब ये एक बहुत बड़ा अवसर आपकी तरफ Archangel Michael दे रहे हैं, ठीक है। जब भी कहीं पर भी आपको इलेवन इलेवन नंबर आपको नजर आए तो फटाक से जो भी विश है आपके आर्केंजल से, माइकल से आप मांगो उनसे, ठीक है। और वो विश आपकी पूरी भी होगी, विश पूरी भी और हो भी रही है वो जिसकी, जिसका आप सेलिब्रेशन कर रहे हो, ठीक है। आपको बहुत बड़ी विक्ट्री, बहुत बड़ी सक्सेस आपको मिलने वाली है। Okay, five of swords and seven of swords. Yes, मैंने, आ, मैंने आपकी जैसे कहते हैं ना कि बुद्धि और दिमाग की बात करी थी, दोनों कार्ड्स वही आ गए आपके। आपका माइंड, सच बताओ ना, आप, आ, आप जैसे आपका <laughs> दिमाग है ना, Archangel Michael आपको यहाँ पर बताना चाहते हैं कि आप बहुत, जैसे आपके अंदर स्ट्रेंथ है, ओके, आप हारने वालों में से नहीं हो, ओके, यहाँ पर आपने जैसे कहते हैं ना कि आपने आम, आप मुझे ऐसा लग रहा है ना किसी आप किसी ऐसी कंपटीशन में या किसी कुछ ऐसी मैं जंग भी कह सकती हूँ यहाँ पर कोई ऐसी जंग थी जिसे आप अभी तक लड़ रहे थे। ओके, लेकिन वो जैसे कहते हैं ना कि आपके साथ कुछ ऐसा होता होगा कि आप लड़ तो रहे थे, उस जंग को आप लड़ तो रहे थे, लेकिन जैसे कहते हैं ना कि उस आ, उस रास्ते से आप भटक जाते थे, ठीक है। आपका माइंड है ना वो आपको भटका देता था, ठीक है, कि आपका लाइफ पर्पस क्या है, आप मतलब आपको कहाँ जाना है। यहाँ पर आप आप जा तो रहे हो आगे, ठीक है, लेकिन आप आपका माइंड पीछे की तरफ आपको ले जाता था, जिसकी वजह से आप अपनी सच्चाई नहीं पहचान पाते थे, नहीं अपने ज्ञान से जुड़ पाते थे यहाँ पर। ओके, आप आप आ, मतलब पास्ट में कुछ चीज़ें ऐसी हुई हैं आपके साथ, बहुत ज़्यादा चीटिंग हुई है, बहुत ज़्यादा धोखा आपको मिला है, जिसकी वजह से आपकी ऊर्जा इनबैलेंस हुई है, ठीक है, इनबैलेंस हुई है यहाँ पर। लेकिन जो कुछ भी हुआ पास्ट में आपके साथ, वो आपको बहुत स्ट्रॉन्ग करके गया है, मेंटली स्ट्रॉन्ग करके गया है, फिजिकली भी स्ट्रॉन्ग करके गया है और इमोशनली भी आपको स्ट्रॉन्ग कर कर गया है, ठीक है। कहते हैं ना कि अंत भला तो सब भला, ठीक है। आप जिस जंग में थे उस जंग में भी अभी तक मतलब आप जिस परेशानी में थे, जिस दिक्कत, जो भी दिक्कत थी आपकी लाइफ की, ठीक है, उससे भी आप निकलने वाले हो, उससे भी आप उभरने वाले हो। और एक जैसे कि आपको बहुत बड़ी सक्सेस, ठीक है, बहुत बड़ी सफलता आपको मिल रही है यहाँ पर। ओके, तो Archangel Michael देखो ब्लेसिंग्स तो यहाँ पर आपके लिए यहाँ पर यही आ रही है कि अब आपका समय आ रहा है, ठीक है, समय है खुश रहने का, हैप्पी रहने का, ठीक है। अपॉर्चुनिटीज भी आ रही हैं यहाँ पर, लेकिन गाइडलाइंस आपको यहाँ पर यही निकल रही है कि पास्ट में जो कुछ भी हुआ है, अगर आपके माइंड में वो आ जाता है, ठीक है, अगर आप उसके बारे में सोच विचार करने लगते हो, ठीक है, तो आप अब वहाँ पर आपकी एनर्जी इनबैलेंस हो जाती है, ठीक है। तो आप बेहतर यही है कि आप अपने आप को बैलेंस करो, थोड़ा सा मेडिटेशन करो, ध्यान करो, ताकि आप आती हुई ब्लेसिंग्स को, आती हुई अपॉर्चुनिटीज को आप ले सको, ठीक है, ना कि आप पीछे की तरफ यहाँ पर देखो। आपका माइंड थोड़ा सा आपको थोड़ा सा गेम खेल जाता है आपके साथ, ठीक है। तो अपने आप को बैलेंस करो यहाँ पर। पास्ट में जो हुआ है उसे आपको वहाँ से अपने आप को निकालना है, और निकल भी रहे हो आप यहाँ पर, ठीक है, निकल रहे हो, तभी ये चीज़ें आपकी तरफ यहाँ पर आ रही हैं, ठीक है। तो Archangel Michael यहाँ पर आपको बहुत बड़ी ग्रोथ, ठीक है, ग्रोथ की तरफ आपको ले जाना चाहते हैं, ठीक है। अब आपके साथ कोई चीटिंग नहीं कर सकता, जो पास्ट में हुआ वो हुआ, Archangel Michael आपको बताना चाहते हैं। अब कोई चीज़ें आपको दुखी या परेशान नहीं कर सकती हैं।
ठीक है, तो ये एक एंजल्स का मैसेज है आपके लिए। एंड यहाँ पर okay, the fool, yes, the fool मतलब यहाँ पर क्या है, एक जो मैं कह रही हूँ यहाँ पर बचपना, ठीक है, खुश रहना, इंजॉय करना, बिना मतलब चिंता मुक्त रखना अपने आप को। The fool जैसे कहते हैं ना कि ये इसको कोई फिक्र नहीं है, ठीक है, इसे कोई फिक्र नहीं है कि मैं मेरे साथ आगे क्या होगा, मेरा भविष्य क्या है, मेरा फ्यूचर क्या है, क्योंकि इस इस पर्सन को अपने अपने ईश्वर के ऊपर, अपने परमात्मा के ऊपर, Archangel Michael के ऊपर पूरा विश्वास है और वो नए नए सपने सजा रहा है, ठीक है, नए नए सपनों के साथ वो आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ रहा है। उसको सिर्फ अपने सपने यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं कि मैं उस सपनों तक कैसे पहुंच सकता हूँ, वो सपने मेरे कैसे पूरे हो सकते हैं, ठीक है, उसको बस उसकी खबर है, बाकी और किसी चीज की खबर नहीं है यहाँ पर, क्योंकि मुझे यहाँ पर आप सरेंडर की एनर्जी में नजर आ रहे हो। और आर्केंजल आप, आप माइकल आपको ये बताना चाहते हैं कि बस अपने ऊपर फेथ रखो, अपने ऊपर विश्वास रखो, जो आप अचीव करना चाहते हो, जो आपके ड्रीम है, वो जरूर आपको मिलेंगे यहाँ पर, ठीक है। आप जिस जिस विश्वास के साथ, जिस फेथ के साथ आप आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ रहे हो, डेफिनेटली आपको एक दिन आपकी मंजिल जरूर यहाँ पर मिलेगी। क्योंकि अब बैलेंस की ऊर्जा, पहले आपको आपकी दिशा ही नहीं पता था, ठीक है, आपको अपनी ही खबर नहीं थी, आपको आपकी सच्चाई का ही नहीं पता था, ठीक है। <laughs> आउटसाइडर, बच्चे की ही बात कर रही हूँ, Archangel Michael के लिए आप एक बच्चे हो, ठीक है। और कोई भी कोई भी परमात्मा एंजल्स अपने बच्चे को दुखी, परेशान या बंधा हुआ नहीं देख सकता है। Archangel Michael आपको जैसे आप जिस परेशानी में भी घिरे हुए थे, परेशानी मुझे यहाँ पर आपकी यही नजर आ रही है कि आपको जैसे पता नहीं था कि जो आपकी दिक्कत है, जो आपकी परेशानी, उससे बाहर मुझे कैसे निकलना है, ठीक है, कैसे मैं अपनी आ, कैसे मैं अपनी मंजिल तक मैं यहाँ पर पहुंचूंगा, ठीक है, कैसे मैं अपने भाग्य के दरवाजे यहाँ पर खोलूंगा, ठीक है। जैसे आप बंधे हुए थे, जैसे बहुत कुछ आ, बहुत कुछ चीज़ों ने आपको आ, रोक रखा था कि जिसकी वजह से आप आगे नहीं बढ़ पा रहे थे, ठीक है। आप तो Archangel Michael, मैं सच बताऊं, Archangel Michael अब आपको जैसे हाथ पकड़कर यहाँ से निकालने वाले हैं, ओके। वो सारी जैसे कहते हैं ना कि ताला खुला हुआ है, Archangel Michael आपको ये भी बताना चाहते हैं कि बच्चे ताला खुला हुआ है, ठीक है, बस आपको ये जो ताला खुला हुआ है इसकी तरफ आपको देखने की जरूरत है, ठीक है। रास्ता बिल्कुल साफ है, क्लियर है, जो भी आप अचीव करना चाहते हो बस अपने ऊपर विश्वास रखो, फेथ रखो और आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ो, ठीक है। बहुत कुछ चेंज, बहुत कुछ बदलाव आपकी तरफ यहाँ पर आ रहे हैं, okay. Sharing, yes yes yes, Archangel Michael, मैं सच बताऊं ना, यहाँ पर ये भी आ, ये एक जैसे बहुत बड़ी सक्सेस है आपकी, बहुत बड़ी सफलता है, ओके, जिसे आप है ना Archangel Michael ये बताना चाहते हैं कि आप जिसे आप दूसरों के साथ शेयर कर रहे हो, दूसरों के साथ सेलिब्रेट यहाँ पर करते हो, मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हो, ठीक है। और Archangel Michael मैं सच बताऊँ ना, आपकी एक विश नहीं, पता नहीं कितनी विश को यहाँ पर पूरा करना चाहते हैं, ओके। Archangel Michael ये भी बताना चाहते हैं आपको कि आप आपसे जो जो जहां पर भी जो जिस जो डेस्टिनी, में सच बताऊँ ना, आपकी डेस्टिनी बहुत अच्छी है, आपकी किस्मत बहुत अच्छी है, आप बहुत भाग्यशाली हो, ओके। लेकिन कुछ जैसे कहते हैं ना कि ब्लॉकेज होने की वजह से, ठीक है, हम अपने ही जैसे किस्मत के दरवाजे नहीं खोल पाते हैं, ओके। जो हम मतलब यहाँ पर लिखा हुआ रहता है, ठीक है, तो वो मिलता ज़रूर है। तो आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है और वो आपको मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पर आपको Archangel Michael इतना दे रहे हैं, इतना दे रहे हैं कि पिछली की भी पूर्ति को आ, आपकी वो पूरा कर रहे हैं। पिछली पूर्ति क्या है यहाँ पर कि आपके साथ जो भी चीटिंग हुई है पास्ट में, जो भी धोखा हुआ है, ठीक है, जहाँ पर भी आपको आपका फ़ायदा उठाया गया है, Archangel Michael उससे डबल ट्रिपल आपको यहाँ पर देना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये भी आपके लिए गाइडलाइंस निकल रही है कि अब आपको सिर्फ आगे की तरफ यहाँ पर देखना है, क्योंकि आगे सिर्फ सेलिब्रेशन है, ठीक है। पीछे की तरफ देखोगे तो पीछे कुछ नहीं रखा है, आगे ही है आपके लिए, ठीक है। अब यहाँ पर अटके मत खड़े रहो, ठीक है। यहाँ से बाहर निकलोगे तो वो सब कुछ मिलेगा आपको जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते हो, ओके। यहाँ पर आप मुझे बहुत बहुत चेंज को मैं आपके में आपके अंदर महसूस कर रही हूँ। एक टाइम पर शायद आप सोच विचार ही करते रहते थे, ओके, लेकिन अब समय यहाँ पर Archangel Michael ये बताना चाहते हैं कि समय अब आपका ऐसा है जिसे आप जो भी अचीव कर रहे हो, ठीक है, जो भी सक्सेस आ रही है, जो भी ब्लेसिंग्स आ रही है, ठीक है, वो आपको इतना हैप्पी कर रही, इतना खुश कर रही है कि वो आप दूसरों के साथ शेयर कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पर आप अब आपकी जैसे कहते हैं ना कि आप किसी भी चीज़ को अब दिल से, मतलब दिल से भी सोचोगे और दिमाग से भी सोचोगे, ठीक है। किसी भी चीज़ में आप फंसने वालों में से नहीं हो, ओके। एंड यहाँ पर Archangel Michael urgent message क्या है? Archangel Michael का अर्जेंट मैसेज क्या है? ओके, फेथ का कार्ड मैंने बोला था कि अब वो आपको बताना चाहते हैं कि आपके अंदर एक बहुत बड़ा एक खुशी, जिसे मैं कहती कह रही थी ना, एक बच्चा, एक खुशी है आपके अंदर, ठीक है। तो उस जो भी आपका, आपके अंदर जो हंसना, खिलखिलाना, मुस्कुराना, ये एक वापस से आप अपनी जैसे आप थे, ठीक है, जैसे आपने किसी स्थिति परिस्थिति के कारण अपने आप को बहुत बदल दिया था, लेकिन Archangel Michael जो आप हो उसी रूप में आपको ले जाना। आप एक मासूम बच्चे हो, ठीक है, और आपको जैसे कहते हैं ना कि ईश्वर के ऊपर विश्वास रखना और नए नए सपनों को बुनते हुए आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ना, ओके। तो वही एक, वही एक विश्वास, आपने शायद विश्वास करना ही भूल गए थे सबके ऊपर, लेकिन फिर से एक विश्वास जाग रहा है आपके अंदर, फिर से एक उम्मीद है, एक होप, एक आशा की किरण आपके अंदर जाग रही है। ये एक बहुत बड़ी blessing है Archangel Michael की आपके लिए। काली माँ फेसिंग फियर, my God, भाई मेरे सब्सक्राइबर है ना बहुत स्पिरिचुअल है, बहुत ही आध्यात्मिक है। I love you so much. और बहुत मतलब मैं सच बता नहीं सकती कि यहाँ पर भी मुझे ये दीपक की लो, यहाँ पर दीपक जल रहा हो मुझे नजर आ रहा, यहाँ पर भी लो है, ठीक है। तो Archangel Michael ये भी बताना चाहते हैं, I think मैंने स्टार्टिंग में रीडिंग में बोला था, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, वो मंत्रों का जाप आपको करने की ज़रूरत है। और कोई यहाँ पर शिव शक्ति काली माँ के भी भक्त हैं, ठीक है, तो आपको उनका मंत्रों का जाप आपको करने की यहाँ पर ज़रूरत है, ठीक है। और यहाँ पर आपके अंदर जो भी, ठीक है, जो भी ब्लॉकेज थे जिसकी वजह से आपके अंदर एक आ, बहुत एक मासूम सा एक डर वाली एक आ, मतलब एक ऐसी ऊर्जा थी सहमे सहमे से एक डर आपके अंदर कि नहीं मैं बाहर जाऊंगा तो आ, मुझे कुछ हो सकता है, है ना, मैं बाहर नहीं निकल सकता हूँ। आपका वो अंदर का डर, अंदर का भय काली माँ ने और Archangel Michael ने जैसे वो ख़त्म कर दिया है, ठीक है, ख़त्म कर दिया है। और अब उस जो भी सिचुएशन आपके सामने आ रही है उसका आप डट कर मुकाबला कर रहे हो। जैसे आप बहुत निडरता आपके अंदर आ गई है, ठीक है, बहुत साहसी आप बन गए हो काली माँ की तरह यहाँ पर कि आप, आपसे कोई नहीं बच सकता। पहले आप सबसे डर रहे थे, अब आप, आपसे सब यहाँ पर डर रहे हैं, ठीक है। एक ऐसी ऊर्जा है आपके अंदर क्योंकि बहुत सारे चेंजेस आपके अंदर हो रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें खुलकर आपके बाहर आ रही हैं यहाँ पर, स्पेशली आपकी, आपका ज्ञान, आपकी बुद्धि, ठीक है, आपके ड्रीम, आपके सपने, ये सब चीज़ों को आप बहुत अच्छे से महसूस करने वाले हो। ओके, एंड यहाँ पर मैं thank you, thank you so much archangel Michael, thank you so much archangel Michael. Okay, man holding a heart, archangel Michael, सच बताओ ना आपकी मैं बचपन में मुझे ऐसा लग रहा है ना बहुत कुछ आपने बचपन की ही आपके दिलो दिमाग में कुछ ऐसे घाव थे जिसे आप हील नहीं कर पा रहे थे, जिससे आपका बचपना रुक सा गया था, जहां पर आपकी आपकी सोचने समझने की भी शक्ति जा चुकी थी, ठीक है। आप सही से सोच नहीं पा रहे थे, खुद के प्रति अपने आप से प्रेम नहीं कर पा रहे थे, सेल्फ लव नहीं कर पा रहे थे, अपनी उन्नति और विकास को जिसे कहते हैं ना, उसके रास्ते, उसके उसे किस तरीके से हासिल करना, अचीव करना है, उसकी कुछ समझ नहीं आ पा रही थी। लेकिन यहाँ पर Archangel Michael, आपको सच बताऊँ ना, आपको बहुत मतलब मुझे ऐसा लग रहा है ना किसी का इंतज़ार ख़त्म हो रहा है यहाँ पर। का, काफ़ी लंबे टाइम से आप किसी का वेट कर रहे हो, इंतज़ार कर रहे हो, तो उस इंतज़ार से भी आपको निकाल रहे हैं और Archangel Michael आपकी विश पूरी कर रहे हैं यहाँ पर। ओके माय गॉड, इलेवन इलेवन कॉर्नकॉपिया, यहाँ पर मुझे इलेवन इलेवन की ऊर्जा नज़र आई थी, ठीक है। यहाँ पर Archangel Michael आपको बहुत सारी ब्लेसिंग्स दे रहे हैं, ठीक है। जिस ब्लेसिंग से आने से आपके बहुत बड़ा चेंज, बहुत बड़ा परिवर्तन आपको नजर आएगा, ठीक है। आपको बटरफ्लाइज आपको बहुत नज़र आएंगी, ठीक है। हल्की हल्की सुनहरी धूप में आपको रहना ज़्यादा अच्छा लगेगा और फ्रूट्स आपको बहुत ज़्यादा मतलब टेस्टी लगेंगे, उनमें स्वाद आएगा आपको, उनका उनको है ना खाने का मन करेगा, जूस या आपको फ्रूट खाने के लिए भी बोल रहे हैं Archangel Michael. जैसे कर्माज है ना, कर्माज यहाँ पर कर्मा आ रहे हैं भैया आपके यहाँ, तो कुछ अच्छे कर्मों का फल Archangel Michael आपको यहाँ पर दे रहे हैं। बहुत सारी ब्लेसिंग्स, न्यू अपॉर्चुनिटीज, ठीक है, न्यू ब्लेसिंग्स आपके लिए लेकर आ रहे हैं archangel Michael. Okay, adjust possibilities बहुत सारे, जैसे कहते हैं ना कि अभी तक, मैं सच बताऊँ ना, अभी तक आपके आ, मतलब कुछ चीज़ें आपको नज़र नहीं आ रही थी, लेकिन एक साथ एक साथ इतनी सारी अपॉर्चुनिटीज Archangel Michael आपकी आपके जीवन में भेज रहे हैं, आपकी तरफ यहाँ पर भेज रहे हैं, जिसकी वजह से आप जैसे कहते हैं ना कि बहुत आसानी से, बहुत इजीली, ठीक है, आप आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ोगे। जैसे अभी तक आपको लग रहा था कि सब दूर से आ, सब कुछ बंद है, कोई भी मतलब कोई भी दरवाज़ा आपके लिए खुला नहीं है, लेकिन Archangel Michael ने देखा आपके कितने सारे दरवाजे खोल दिए यहाँ पर। Archangel Michael यहाँ पर ये बताना चाहते हैं कि अब वो वक्त है कि सब कुछ पॉसिबल हो सकता है, ठीक है। तो अपने ऊपर विश्वास रखो और ये ब्लेसिंग्स आपकी तरफ यहाँ पर आ रही हैं, ठीक है। तो ये थी Archangel Michael के अर्जेंट मैसेज। I hope आपसे रेजोनेट हो। अगर होते हैं तो please like, comment, subscribe and thank you, thank you so much and bye. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव।